किसान आंदोलन की बीच आखिरकार केंद्र सरकार ने अपने तीनों नए क्रशी कानून वापस ले लिए हैं। पेम नरेंद्र मोधी के एलान के बाद अब कॉंग्रेस ने सरकार के इस फैसले पर अपने प्रतिक रिया दी है। जहां राजस अभासान सादी विजयों सेहने सरकार के इस फैसली कुई लेकर क्या कुछ कहा जरा आप खुद ही सुनिये नरेंद मोदी जी और भारती जन्ता पार्टी शायद किसानों की ताकत नहीं समझते कॉंग्रेस पार्टी ने जब भूमी अधिकर्ण अधियनियम लाए बाचपा ने उसका विरोध किया और पहला काम मेरें मोदीजे ने किया था कि उसके खिलाफ ओडिनस निकाला लेकिन जब किसानों ने विरोध किया तो उन्हें मजबूरी में उसे स्विकार करना पड़ा आ आलांकि राज शासन उसका पालन नहीं कर रहे हैं मत्रपदेश में जो ग्रामीन शेत्रप में जमीने अधिगरत की जाती हैं उसका चार गुना मुआवजा देना चाहिए सरकारी रेट से वो नहीं दिया जा रहा है कहीं कहीं दो गुना दिया जा रहा है और फिर ये तीनों वे कानून लाए, किसान विरोदी और पूरी भाजपा लगी रही कि बहुत अच्छे कानूने, बहुत अच्छे कानूने, बढ़ी प्रगति होगी। यहां तक कि नरेंद मोधी जी ने हर हाशन में कुछ न कुछ किसानों के इस खिलाफ आई हुए कानून के पक्ष में बाद की लेकिन आज फिर से लोकतंत की विज़े हुई किसान आंदोलन की विज़े हुई उन बहादूर किसानों को मैं बदाई देता हूँ जो आज एक साल से धरने पर बैठे हुए थे उन शहीदों को मैं शिद्धान जली देता हूँ जो इस कानून के विरोध में संगश करते हुए जिन्होंने अपने जान के खोड़े हुए प्रसंता के साथ ये बात कहना चाहता हूँ कि देश के किसानों ने एक बार फिर से जता दिया कि उनसे फिरात पूछे तलाशे कोई भी अगर आप कानून लाएंगे तो किसान अपना हिद्ध समझता है आप उन्हें मूर्ख नहीं बना सकते हुए मैं बहुत पढ़ाई देता हूँ और मांग करता हूँ दो मांगे हैं मेरी और आप तीन मांगे हैं मेरी प्रधार मनक्राश नमबर एक आने वाले सेशन में वे इस कानून को निरस करने के लिए कानून लाएं ताकि उस पर सील पार्लिमेंट की लग सके नमबर एक नमबर दो मस्पी के मामले में कानूनन उसको स्वरूप देने के लिए वे सभी राजनेतिक डल सभी किसानों के गतल साथ चर्चा करें और उसके बाद आने वाले सत्र में या उसके बाद बज़र सेशन में किसानों के पक्ष में MSP के लिए कानून नाएं और तीसरा जो शहीद हुए हैं उनको पूरे तरीके से उनका सम्मान के साथ उनके शहादत को स्विकार करते हुए उनने कंपनेशन दिया जाए रात राशी दी जाए